नमस्कार छात्र, आज हम कक्षा दस की हिंदी में पहेलियाँ और मुकरिया का अभ्यास करेंगे, जिसके लेखक है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो चौदहवीं सदी के लगभग दिल्ली के निकट रहने वाले एक प्रमुख कवि, शायर, गायक और संगीतकार थे। मध्य एशिया की लांचन जाति के तुर्क सैफुद्दीन के पुत्र अमीर खुसरो का जन्म सन बारह सौ तिरपन में उत्तर प्रदेश के कासगंज के पटियाला नामक कस्बे में हुआ था। यह आदिकाल की राजश्रय परंपरा से सर्वथा मुक्त अमीर खुसरो की कविता लोक जीवन का, लोक जीवन के रंगों में रंगी हुई है। कि जो आदिकाल के महान साहित्यकार इसे अमीर खुसरो है, उन्होंने राज्य के आश्रय की जो परंपरा होती है उससे मुक्त होकर उन्होंने अपनी कविता में जो लोक जीवन के सच्चे रंग है उन्होंने उसका वर्णन किया है। उनकी हल्की फुल्की रचनाओं में ज्ञान के साथ साथ मनोविनोद की सुंदर सामग्री प्रस्तुत की गई है। मनोविनोद यानी कि आनंद, कि उन्होंने अपनी रचनाओं में ज्ञान के साथ साथ मनोरंजन की सामग्री भी प्रस्तुत की है। संकलित पहेलियाँ और मुकरिया में मानव मन की जिज्ञासा, कुतूहल और रहस्यों का विनोदपूर्ण शैली में उद्घाटन किया है। कि उन्होंने अपनी जो पहेलियाँ और मुकरिया का जो संकलन है उनमें उन्हें मानव मन में जो जैसे चेतना, जिज्ञासा, रहस्य और जो कुतूहलता होती है, उन्होंने उनके ज्ञान के साथ साथ वह बातें हैं वह आनंदित शैली यानी विनोदपूर्ण शैली में हमारे सामने रखी हुई है। छोटी छोटी रचनाओं में गहरे अर्थ अभिव्यक्त कर कवि ने अपने कला कौशल्य का अच्छा परिचय दिया है। कि उन्होंने अपनी छोटी छोटी रचनाओं के द्वारा हमें हमारे जीवन के जो उपयोगी गहरे अर्थ है वह हमारे सामने बहुत ही विनोदपूर्ण शैली में रखे, इसलिए उन्हें कला कौशल्य का अच्छा परिचय है। ये अमीर खुसरो है, उनका परिवार कई पीढ़ियों से राज दरबार से संबंधित था, इसलिए स्वयं अमीर खुसरो ने आठ सुल्तानों का शासन देखा था। अमीर खुसरो प्रथम मुस्लिम कवि थे जिन्होंने हिंदी शब्दों का खुलकर प्रयोग किया है, इसलिए अमीर खुसरो का खुसरो को हिंद का तोता भी कहते हैं। पहले तो पहेलियाँ यानी कि कि ये पहेली है वह किसी व्यक्ति की बुद्धि या समझ की परीक्षा लेने वाला एक प्रकार के प्रश्न, वाक्य अथवा वर्णन को हम पहेली कहते हैं, जिसमें किसी वस्तु का लक्षण या गुण घुमा फिरा कर भ्रामक रूप से प्रस्तुत किया गया होता है और उसे बूझने अथवा समझने में जो उस विशेष वस्तु को ना बताने का प्रस्ताव किया गया हो, इसे बुझोवल भी कहा जाता है, क्योंकि उसमें कोई बात होती है वह घुमा फिरा कर हमारे सामने रखी जाती है, लेकिन वो चीज़ कौन सी है वह हम उसमें नहीं पता चलता है, इसलिए इसे पहेली और बुझोवल भी कहते हैं। पहेली व्यक्ति के चतुरता को चुनौती देने वाले प्रश्न होते हैं। न केवल मनोरंजन करती है, पर दिमाग को चुस्त एवं तरोताजा भी रखती है। यह है पहेलियाँ। और मुकरिया मुकरिया एक लोक प्रचलित पहेलियों का ही एक रूप है कि जिसमें लक्ष्य मनोरंजन के साथ साथ बुद्धि चातुर्य की परीक्षा लेना होता है। तो मुकरिया का अर्थ है कि इसमें जो बातें कही जाती है उसका दो अर्थ होता है, पर उन दोनों अर्थों में से जो प्रधान होता है उससे मुकर कर दूसरे अर्थ को उसी छंद में स्वीकार किया जाता है, किंतु यह स्वीकृति वास्तविक नहीं होती। अर्थात कि कही हुई बातों से मुकर कर उसकी जगह कोई दूसरी उपयुक्त बातें बनाकर कर दी जाती है, जिसमें सुनने वाला कुछ ना कुछ समझने लगता है। तो मुकरिया में दो बात होती है, जिसमें जो मुख्य बात है उससे हम मुकर जाते हैं, यानी कि उससे हम फिर जाते हैं, तो वह बात हम नहीं कहेंगे, लेकिन दूसरी बात उसके सामने रखेंगे जिससे सुनने वाले को ऐसा लगे कि इसमें ऐसा अर्थ होता है, लेकिन वास्तव में यह अर्थ नहीं होता है। तो उनकी पहेलियों में, अमीर खुसरो की पहेलियों में किसी वस्तु का टेढ़ा मेढ़ा लक्षण देकर अभिप्रेत वस्तु का नाम पूछा जाता है कि उनकी पहेलियों में कोई भी वस्तु का लक्षण दिया जाता है और दूसरी वस्तुओं को उसने समझने में या चातुर्य के जो बुद्धि शक्ति का हमें उपयोग करना पड़ता है, इसलिए उसकी पहेलियाँ ऐसी होती है। मुकरियों में आरंभ में कही गई बात का खंडन करते हुए सही बात की ओर संकेत किया जाता है। इन पहेलियाँ और मुकरियों में विनोद के साथ साथ ज्ञान परोसा गया है कि पहेलियाँ और मुकरियाँ है अमीर खुसरो की, उनमें हमें मनोरंजन के साथ साथ ज्ञान भी मिलता है। इनके द्वारा विद्यार्थियों के ज्ञान की कसौटी भी हो जाती है, साथ साथ चिंतन और जिज्ञासा भी जागृत होती है कि जो विद्यार्थी होते हैं उसको ये पहेलियाँ और मुकरियाँ सुनकर ऐसा लगता है इसका क्या उत्तर आएगा, क्या उत्तर आएगा, इसलिए वो अपनी जो बुद्धि है उसका प्रयोग करते हैं, इसलिए उसको जिज्ञासा भी होती है कि इसका क्या उत्तर है, इसलिए इसमें ज्ञान की कसौटी हो जाती है। अब हम पहेलियाँ देखेंगे। पहली पहेली है, जूता पहना नहीं समोसा खाया नहीं, क्यों? क्योंकि वह तला नहीं था। उसका उत्तर क्या आएगा? तला नहीं था। क्यों? तो जो समोसा है वह तेल में तला नहीं था, इसलिए हम कच्चे समोसे तो खा नहीं सकते, इसलिए खमो समोसा है वह खाया नहीं। और जूता के जूते के जो नीचे का भाग होता है जिस पर हम पैर रखते हैं उसे हम तला कहते हैं, तो जूते में तला नहीं था इसलिए हम जूता भी नहीं पहन सकते, इसलिए तला न होते हुए जूता भी पहना नहीं और समोसा भी खाया नहीं। उसकी दूसरी पहेली है, अनार क्यों न चखा वजीर क्यों न रखा? क्योंकि दाना न था।
दाना, अनार में जो दाने होते हैं वह, कि अनार में जो अगर दाने ना हो तो हम अनार खा ही नहीं सकते, क्योंकि अनार में तो जो दाने होते हैं वही खाने की होती है, लेकिन वह ना हो तो हम क्यों अनार खाएँगे? और वजीर क्यों ना रखा? राजा को वजीर रखना था, लेकिन जो वजीर आए थे कसौटी में तो वजीर में दाना दाना यानी कि बुद्धि नहीं थी, तो बुद्धि जैसी कोई चीज़ ही नहीं होगी तो राजा किसी वजीर को रखेंगे नहीं रखेंगे ना, इसलिए दाने के बिना अनार भी नहीं खा सकते और वजीर के, वजीर में अगर दाना ना हो तो उसे भी हम नहीं रखेंगे। तीसरी है, रोटी जली क्यों, घोड़ा अड़ा क्यों, पान सड़ा क्यों? क्योंकि फेरा न था। कि जो रोटी थी वह जल गई। क्यों जली? क्योंकि रोटी को हमें तवे पर रखते हैं तो उसे उल्टाना पड़ता है, उसे घुमाना पड़ता है, लेकिन अगर हम नहीं घुमाते तो वो रोटी है वह जल जाती है। और जो घोड़ा होता है कि जिसे हम सवारी के लिए तैयार करते हैं, लेकिन वो घोड़े को हमने तालीम ही नहीं दी कि यानी फेरा यानी कि तालीम, कि उसे तैयार ही नहीं किया था हमने किसी भी सवारी और किसी भी प्रतियोगिता के लिए, तो उसने तालीम ही नहीं ली थी, इसलिए घोड़ा अड़ गया, वह सवारी के लिए तैयार नहीं हुआ। और पान सड़ा क्यों? क्योंकि पान की पत्तियों को उलट पुलट कर उसके सड़े हिस्से को काट कर निकाला नहीं गया था, इसलिए पान भी सड़ गया, इसलिए इसका उत्तर आएगा फेरा न था। अब चौथी पहले पहेली है, एक नारी के हैं दो बालक, दोनों एक ही रंग, एक फिरे एक ठाठा, रहे फिर भी दोनों संग संग। ठाठा यानी कि स्थिर, कि एक नारी के दो बच्चे होते हैं। ये पहेली है कि ये एक नारी होती है, उसके दो बच्चे, दोनों एक ही समान थे, एक ही जैसा रंग था, लेकिन दो बालकों में से एक बालक अगर फिरता है तो दूसरा बालक है वह स्थिर रहता है, लेकिन ये दोनों सदैव संग संग रहते हैं। तो इसका उत्तर है चक्की के पाटे, जिसे हम हाथ से चलाते हैं ना, जिससे हम जो रो, रोटी के लिए जो हमें बनाना होता है उसे हम क्या कहते हैं कि जो अनाज का गेहूँ का हम बनाते हैं ना लोट, तो वो लोट लेने के लिए हमें चक्की जो हाथ से चलाते हैं उसके दो पाटे होते हैं, तो उनमें से ऊपर वाला पार्ट जो पार्ट होता है उसे हम हाथ से घुमाते हैं, लेकिन जो नीचे का होता है वो वैसे ही स्थिर रहता है। दोनों दिखने में भी ऐसे ही होते हैं, उसका रंग भी ऐसा है, उसका आकार भी ऐसा है, और दोनों सदैव संग रहते हैं। अगर दोनों अलग-अलग हो जाए तो हम, हम उनमें से आटा नहीं निकाल सकते, इसलिए यह चक्की के पाटे, इसका उत्तर आएगा। अब हम मुकरिया देखेंगे।
जब मांगू तब जल भरी लावे, मेरे मन की तपन पुजावे। मन का भारी तन का छोटा, ए सखी साजन ना सखी लोटा। उत्तर यानी लोटा। ये दोनों सखी के बीच में बात हो रही है। तो एक सखी कहती है अपने दूसरी सखी को कि मैं जो भी मांगू ना, वो मेरे लिए लाके मुझे लेके देता है, वो मेरे आदेश का पालन करता है। अगर मैं उससे पानी कहूँ ना तो वह पानी भर लाता है और मेरे मन की जो प्यास है वह बुझाता है। वो वह मन का भी बहुत भारी है, यानी उनका मन है वो बहुत विशाल है, लेकिन उनका तन है वह बहुत छोटा है। तो उसकी दूसरी सखी कहती है उसकी बातें सुनकर, क्या इसका साजन है तुम्हारे? तो नहीं कहते, नहीं नहीं ये साजन नहीं, ये लोटा है। अगर हम पानी मांगते हैं तो पानी किसमें आता है? लोटा में ही आता है। लोटे का आकार भी कितना होता है? छोटा। अगर हम पानी, हमें प्यास लगी हो तो पानी हम लोटे में कोई लाए तो हमें उसे पी ले तो हमारी प्यास भी बुझ जाती है, इसलिए इसका उत्तर आएगा लोटा। अब दूसरी पे मुकरिया देखेंगे। वो आवे तो शादी होए, उस बिना दूजा न कोय, मीठे लागे वाके बोल, ए सखी साजन ना सखी ढोल। इसमें एक सखी कहती है कि उसके बिना जो अगर वो आए ना तो शादी हो सकती है, अगर वो न आए या उसकी जगह कोई दूसरा भी आ जाए तो भी उसका काम नहीं कर सकता। अगर वह बोले तो उसके बोल भी बहुत मीठे मीठे होते हैं, सबको सुनने में भी अच्छा लगता है। तो दूसरी दूसरी सखी कहती है तुम्हारे साजन है क्या? तो नहीं कहती नहीं नहीं ढोल। अगर शादी में ढोल ना हो तो शादी का जो माहौल है वह बनता ही नहीं है। और ढोल की आवाज़ सुनकर कोई भी शादी हो उसमें रोशन आ जाता है, चमक लग जाती है और उसकी बोल सुनकर सबको अच्छा भी लगता है। अति सुरंग है रंग रंगीले, हे गुणवत बहुत चटकीला, राम भजन बिन कभी न सोता, ए सखी साजन ना सखी तोता। कि एक सखी कहती है कि वो बहुत सुंदर रंग वाला है, वो बहुत रंग रंगीला है, वह दिखने में भी सुंदर है और वह गुण में गुणवान है और वह चटकीला, चटकीला यानी कि गाढ़े रंग वाला, उसका रंग भी गाढ़ा है। वह राम का नाम लिए बिना कभी सोता भी नहीं है। तो एक सखी प्रश्न पूछने वाली सखी से जवाब के रूप में पूछती है कि हे सखी क्या वे साजन है? तो सखी जवाब में कहती है नहीं नहीं ये साजन नहीं, वह तो तोता है, क्योंकि तोता है वो उसकी जो आवाज़ होती है ना वो तो रंग रंगीला होता है और वह बुद्धिशाली भी बहुत होता है, उसकी आवाज़ है वह राम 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 करता है, इसलिए इसका उत्तर आएगा तोता। Thank you.